वल्कम बैक, देखिए मैंने अपना CS Center चेंज कर दिया है और मैंने एक नई दुकान लिया है आपको किराया पर आज की वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि कल मैंने कितने कमय करी और अगर आपको भी CS Center खोलना है तो आपको कौन-कौन समान अपनी दुकान में रखना पड़ मैंने लिखवा रखा है सेम तुसेम आप लिखवा सकते हैं आप बोडवाले के पास जाएंगो उसको बोल देंगे सर मुझे दुकान खोल ली है तो इस टाइप सो लिख देगा ठीक है तो यह सब चीज आप नोट कर लीजे क्या कर लिखवाने नंबर होंगा सब को दिखव इसके बाद देखी है शकते हैं एनए ठीग देख्या यहां पर दिवार पर मैंने यह द centuries एशके बाद साम में कि इसके बाद दिखे आपको इसके बाद यहां पर देखिए मैंने अग मैंने इस बेडागा रखा है इस पर भी माल में और सबकुछ वह लिक्खा हुआ है सामे लगा देना है मतलब कि दुकान तर्छ जय को है उसके दमिया बद चली जाए कि यहां पर सारे तो इस तरीके से आपको पूरी दुकान अपनी मेंटेन कर देनी है बहुत सारी पोस्टर आप छपा लेना यह सो डिट्सों में पोस्टर शप जाते हैं ठीक है अब देखे बात करते हैं और कौन से चीज़ है जो आपको जोद पड़ेगी सबसे पहले चीज़ दोस्तों यह आपकी सिस्टम आपके पास होना चीए या तो कंपूटर हो आपके पास या फिर लैप्टॉप हो तो भी आपका काम चल जाएगा पर लैप्टॉप अगर आप यूज कर रहे हो तो लैप्टॉप को देख लो ना कि वह करीब 20 या 25,000 पे से लैप्टॉप ले लो आपकी मरजी है दौनों में ही आप काम कर सकते हो ऐसे नहीं कि देख लेना पड़ेगा इसके बाद दोस्तों आपको प्रिंटर की रिगॉर्मेंट पड़ेगी और मेरे पास जो प्रिंटर है वो है एप्शन का एल 32 इसमें सब कुछ है मतलब यह स्कैन कर देगा और इसके आपका फोटो कापी और प्रिंट सब कुछ कर देगा है इसका प्राइस था वो है करीब 14 या 15,000 रुपे का है अब चेक कर लेना अभी मार्केट में चल रहा है इसका लिंक में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूंगा दोस्तों को चाहिए मैं काफी टाइम से उसकर रहा हूं मुझे भी तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें और एपसन कंपनी बढ़िया है अगर आप दुकान के ले रहे हो तो बहुत बढ़ी काम करेगा है इसके बाद सेंटर के लिए आपको पड़ेगी फिंगप्रिंट डिवाइस की मेरे चेह पास डिवाइस है मंतरा का मंतरा का फिंगपके डिवाइस मेरे पास और इसकी चेमत है वह है करीब कर दो दो다가 ब्रॉसमें दिखकती आती है कि कहीं चईंक पर रहे हमें लिए रहे करता है मेक्सिम्क जगह मैश्म्राफ कदीवाइस काम करई घृ का जाता है तो यह तो यह आपका दोस्तों लेमनेशन की मशीन आधा का प्रिंट करने के लिए या फिर आपको कोई भी डॉकुमेंट लेमनेशन करने के लिए चीज़ाओ पड़ेगी यह मिनी मशीन है वी एमस की और इसका प्राइस है वह है 1400 रुपे तो काफी अच्छी है यह अगर आपके पास काम कम है स्टार्ट कर रहे हो आप तो यह मशीन आप ले सकते हो इन केस अगर आपके पास ज्यादा काम आता है तो आप फिर चेंज कर सकते हो और बड़ी मशीन ले सकते हो बड़ी मशीन करीब 4-4,000 रुपे गाएगी इसका लिंक भी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्स आपको कुछ डुकुमेंट्स की रिक्वार्मेंट पड़ेगी इसके अपने दुकान चलाने के लिए तो दिखायतों क्या है कि सबसे पहले चीज दोस्तों आपके पास यह स्टेंपड होना चाहिए ताकि कोई गोटा-गोटा लगाना हो किसी को तो लगा सकताने से इसके ब कार्ड लेंडिशन कर सको इस ताइब का पाउच होता है इसका जो प्राइज है वो है करीब सो पीस का यह आपको सो रुपर या एकसो बीस रुपर का मिल जाएगा ठीके दुस्तों यह आप चेक कर लेना मैं अभी कनफार्म नहीं है क्योंकि काफी टाइम होगा मुझे तो आप चेक कर लेना वीडियो डिस्क्रिशन बॉक्स में इसके बाद दोस्तों कुछ और समान के आपको रुपार्ण पड़ेगी आपको दिखाएता हूं एक सेकेंड सब कुछ दिखारों में आपको एक सेकेंड लगेगा रूखो लगेगी है यहां पर देखिए कि यह आपको दोती चीजा है जो आपको चाहिए होंगी देखिए पहली है आपकी दोस्तों आप के पास एफॉर साइज का जो लेमिरेशन पाऊच है वो होने चाहिए जिस पाप डॉकमेंट पगएरे लैमिरेशन कर सको दोस्तों इसका जो वह है सौ पीस का करीब 280 रुपे लिंक आपको वीडियो के डिस्कूशन बॉक्स में देदूँगा आप चेक कर सकते हो एक फोर साइज की लेमिनेशन शीट है इसके बाद दोस्तों आपको चाहिए होगा यह देखिए अगर आप पासपोर्ट साइज फोटो निकालते हो या फ आधार कार्ड निकालने के लिए आपको इस डॉक्मेंट की जो इस सीट की रिकॉर्ण पड़ेगी पचास सीट का पैक आता है एक सो तीस जीएसम है आधार कार्ड पैन कार्ड आप इस पर निकाल सकते हो आसानी से और बहुत बढ़िया शीट है दूस्तों है ग्रोशी पर इसका प्राइज भी करीब आपको एक शॉटो कापी के पेच चीहोंगे यह आपको 500 पेच की इकटी मिलती है पूरी जो प्रैकेट साइज है और यह जो प्राइज है वह आपको करीब दो डाइसों का मिल जाएगा तो सब कुछ मैंने दिखा दिया है आपको नॉर्मली जो आपको अपने दुकान में चाहिए होगा स्टार्टिंग के लिए अब जैसे काम बढ़ते जाएगा आप समझ जाओगे कि आपको और चाहिए इसके अलाब दोस्तों मैं आपको दिखाएता हूं कि मैंने पहले दिन कितनी कमाई करी है अपने दुकान में तो आप देख दोस्तों यह है मेरे पहले दिन की कमाई 21 तारिक की इदे की टोटल मैंने दोस्तों यहाँ पर 148 रुपर कमाई थे जिसमें से कुछ फोटो कापी थे लेमरेशन थे और कुछ बैंक ट्रांसफर थे ठीक है टोटल में लाकर मैंने 148 रुपर देड़ सुरुपर मैंने कमाई पहले दिन में तो आप बहुत देख लिजिए कि इतना पैसा कमा सकते हो स्टार्टिंग में ठीक दूस्तों तो इस वीडियो को मैं खत्म करता हूं इसके अलावा आपको कुछ सवाल है दिमाग में तो प्लीज कमेंट कर देना वीडियो पसंद आए लाइक कर देना और मिलत आईश्बलिम, Thank you very much